हेलो फ्रेंड्स स्वागत करता हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल में उमीद है आप सब अच्छे होंगे आज हम बात करेंगे सिटी ओफ गोल्ड दुबई दुबई नाम जहन में आते ही याद आती है गगन जुम्बी इमारतें और सोने के अकरशक गहने फ्रेंड्स इस देश में जितना पीला रेत है उतना एक खराई पीला यहां का सोना है मगर एक जमाने में यहां रेत के सिवाए कुछ नहीं था आईए फ्रेंड्स नजर डालते हैं दुबई के इस गोल्डन सफर की तरफ आज दुबई गोल्ड बिजनस में अमेरिका और होंग कॉंग से भी आगे है इस सफर की शुरुवात 1996 में हुई थी तब दुबई की सरकार ने दुबई शोपिंग फेस्टिवल में परेटकों को अकरशित करने के लिए सोने की गुणवत्ता की निगरानी और टेक्स का नया सिस्टम बनाया था फ्रेंड्स अगर आप जानना चाहते हैं कि दुबई में सोना इतना सस्ता क्यों है और दुबई को सिटी ओफ गोल्ड क्यों कहा जाता है तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखिए आखिरकार दुबई ने वहकर दिखाया जो अमेरिका भी ने कर सका आज अगर सोने का जिकर आता है तो दुबई का नाम जरूर लिया जाता है हम इस वीडियो में जानेंगे दुबई के इस गगंजुमे सफर के बारे में फूरी दुनिया के सोने का 20-40% हर साल दुबई से होकर गुजरता है इन तीन कारणों से समझिए कि दुबई का ही सोना खरा क्यों समझा जाता है नमबर एक दुबई में सबसे सस्ता सोना आप साल में किसी भी दिन दुबई गुमने चले जाएं अगर आप वहां सोने का भाव पूछेंगे तो आपको पता चलेगा कि दुबई में सोना 10-12% सस्ता ही है यहां साल के किसी भी समय 50 टन सोना उपलब्द रहता है दूसरा सबसे बड़ा कारण एक जगे सारे डिजाइन्स चाहे आप सिंगापूर के हों, होंकों के हों, बंगाल के हों या फिर दक्षिन भारत के आपको अपने मनपसंद डिजाइन यहां असानी से मिल जाएंगे दुनिया का कोई भी डिजाइन हो, इटैलियन हो या अरेबिक हो आप बस एक बार दुब़ई जाकर तो देखिए आपको दुनिया का हर डिजाइन यहां मिल जाएगा फ्रेंड्स, तीसरा और सबसे इंपोर्टेंट करण सोने में मिल आउट पर कड़ी सजा फ्रेंड्स, आपको तो मालूम ही होगा कि सोना कितना मेंगा हो गया है इतने पैसे खर्च करके अगर कोई मिल आउटी गेहने आपको पकड़ा दे तो फिर आपके पैसे बेकार ही गए समझो दुब़ई का सोना मतलब बेस्ट क्वाल्टी किसी मिल आउट का सवाल ही पैदा नहीं होता सक्त कानून कड़ी से कड़ी सजा और लगातार इंस्पेक्शन के कारण यहां किसी की हिम्मत ही नहीं कि वह मिल आउट कर सके फ्रेंड्स, दुबई स्थित DRS City Center में दुबई में दुबई में दुनिया भर की ख़दानों से कच्चा माल आता है सरकार ने यहां रिफाइनरियों की संक्या बढ़ा दी है भारत में भी होल मार्किंग की पहल को दुबई ने सरा है उमीद है भारत भी ग्राकों में विश्वास पैदा करेगा ताकि ग्राक को खरास होना मिल सके फ्रेंड्स आपको यह वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक दा वीडियो एंड सब्सक्राइब दा चैनल मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई